बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak में। टीम इंडिया इस समय यूएसए में है। यूएसए में team India T twenty world cup खेलने गई है। यूएसए में कुछ मैचेस हैं, उसके बाद मैचेस होंगे वेस्ट इंडीज़ में। इस टी ट्वेंटी world cup में टीम इंडिया का एक ही सपना है, कुछ भी हो जाए ट्रॉफी हाथ में उठानी है, ट्रॉफी जीतनी है, क्योंकि 2007 से हम टी ट्वेंटी world cup नहीं जीत पाए। 2007 में पहली बार टी ट्वेंटी world cup जीते थे, जो पहला ही एडिशन था। उसके बाद 2011 में World Cup जीते 50 ओवर का और 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी। तो कुल मिलाकर आईसीसी ट्रॉफी का जो सूखा है वो 2013 के बाद से चला ही आ रहा है। 2013 में आखिरी बार ट्रॉफी जीते थे। और World Cup की बात करें टी ट्वेंटी की, तो वो 2007 के बाद से हम नहीं जीते, सात में आखिरी बार जीते थे। ऐसे में अब Rohit Sharma अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को लेकर गए हैं ये टी ट्वेंटी world cup में। Rohit Sharma के लिए भी एक ही इंपॉर्टेंट सपना होगा कि उन्हें World Cup जीतना है और ये वो कई बार बयां भी कर चुके हैं। लेकिन आप जानते हैं Rohit Sharma एक बार टीम इंडिया को World Cup के बेहद पास लेकर चले गए थे, एक कदम दूर थी टीम इंडिया, वो मुकाबला जीत जाती तो टीम इंडिया वर्ल्ड चैंपियन बन जाती। इतने लंबे समय से जो सूखा चल रहा था वो खत्म हो जाता। आप लगातार बात कर रहे थे कि टीम इंडिया इतना अच्छा खेलती है, फाइनल क्यों नहीं जीत पाती है, चैंपियन क्यों नहीं बन पाती है, तो शायद वो बातें आज नहीं होती, पूरा भारत खुश होता, माहौल कुछ अलग ही होता। और ये बीते छः महीने होते जो हमारे लिए वो अलग ही लेवल के होते, हम हर दिन एंजॉय करते अगर वो World Cup जीत जाते। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आप जो चीज़ मांगते हो वो मिलती नहीं है और उसका जो दर्द है वो हमेशा रहता है जब तक वो चीज़ पूरी ना हो जाए। तो जो पिछली World Cup हार की कहानी है वो अभी भी परेशान करती है Rohit Sharma को। Rohit Sharma ने एक इंटरव्यू में बताया भी ये, तो एक बार आप देखिए Rohit Sharma ने क्या कहा है। Rohit Sharma कहते हैं कि अभी भी वो World Cup हार मुझे परेशान करती है। जब मैं World Cup फाइनल के बाद अगले दिन उठा तो मुझे नहीं पता था कि पिछली रात क्या हुआ। मैं अपनी पत्नी के साथ बात कर रहा था और बोला, पिछली रात जो भी हुआ वो बुरा सपना था। मुझे लगता है कि फाइनल अगले दिन है। मुझे ये एहसास कराने में करने में 2-3 दिन लग गए थे कि हम हार गए, अगला मौका अब 4 साल बाद मिलेगा। तो सुना आपने, Rohit Sharma कहते हैं कि अभी भी एक तो वो चीज़ मुझे जहन में आती है, दूसरा जब हम हार गए थे तो अगले दिन जब मुझे पता चला, मैं उठा तो फिर उस समय मुझे लगा कि ये एक सपना था जो बीत गया, लेकिन बाद में धीरे धीरे पता चला कि ये सपना नहीं, ये सच है। और आप भी जानते हैं कि ये जो परेशानी है, Rohit Sharma तो कप्तान थे टीम के, बाकी सभी खिलाड़ी वहाँ थे, पूरे भारत ने ये चीज़ फील की है। और उसके बाद से छः महीने से ऊपर का समय हो गया, अभी भी वो 19 नवंबर की तारीख याद आती है हमें। लेकिन कहते हैं ना कि अगर आपको एक किसी चीज़ की वजह से परेशानी हुई है तो वो परेशानी ख़त्म तभी होगी जब आप उस चीज़ को हासिल कर लो। तो 50 ओवर का World Cup, जैसा Rohit Sharma ने कहा, अभी तो वो 4 साल बाद है।
चार साल आने में वक्त लगेगा, 2027 में 50 ओवर का World Cup खेला जाएगा, लेकिन आईसीसी ट्रॉफी टीम इंडिया अभी जीत सकती है और वो जीत सकती है इस टी ट्वेंटी World Cup में। Rohit Sharma गए हैं, बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग की उन्होंने पहले मैच में आयरलैंड के खिलाफ। ऐसे में Rohit Sharma के ऊपर बड़ी जिम्मेदारी है इस टी ट्वेंटी World Cup में अच्छा परफॉर्म करने की। टीम बड़ी अच्छी है, हमारी टीम में अगर आप देखें गेंदबाजी लाइनअप बड़ी ज़बरदस्त नज़र आ रही है, कुलचा की जोड़ी फिर से आ गई है वापस। इसके साथ ही अगर आप देखें ऋषभ पंत आ गए हैं 18 महीनों के ब्रेक के बाद। अब ऋषभ पंत एक ऐसे खिलाड़ी हैं, आप जानते हैं कि उनके पास काबिलियत क्या है। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव से लेकर हर एक बड़ा खिलाड़ी है हमारे पास, हार्दिक पांड्या ऑलराउंडर हैं। तो कुल मिलाकर इस टीम इंडिया में वो काबिलियत है जो World Cup जीत सकती है। तो क्या इस बार टीम इंडिया Rohit Sharma का जो वो बुरा सपना था उसको कहेगी कि अब भूल जाओ, अब आपके हाथ में ट्रॉफी है और एंजॉय कीजिए। और यही पूरा भारत चाहता भी है, पूरा भारत चाहता है कि टीम इंडिया चैंपियन बने। तो बहुत सारी शुभकामनाएं हैं टीम इंडिया को कि अब जो गया उसे छोड़ो पीछे, लेकिन अब जो सामने है उसे पकड़ने की बारी है। इस टी ट्वेंटी World Cup को उठाना है और खिताब जीतना है। 2013 से आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीते हैं, वो भी पूरा करना है सपना। तो आप लोग बताइए, आप लोगों का क्या रिएक्शन है, आपको क्या लगता है इस बार टीम इंडिया जरूर कमाल करने वाली है? कमेंट में बताइए। वीडियो पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।